तो फ्रेंज आब इस तरीके का रेलवे स्टेशन नेम लोगो बाना सकते तो फ्रेंज उसके लिए आपको पिक्साल आप ओपन करना पड़ेगा तो फ्रेंज उसके बाद आपको ब्लैक कलर का बैग्राउंड लेना है और उसके बाद ओके पर क्लिक करना है तो फ्रेंज उसके बाद आपको शेप में आने के बाद आपको यह वाला शेप लेना है तो फ्रेंज उसके बाद आपको इसको आपको बड़ा करना है बड़ा करने के बाद आपको ओके पर क्लिक करना है तो फ्रेंज उसके बाद आपको उसको आपको रोटेट करना है तो फ्रेंज में रोटेट लेना तो फ्रेंस इस तरह का आपको शेप बनाना है और इसको आपको सेट करना है कुछ इस तरीके से तो फ्रेंस में इसको सेट कर रहा हूं कुछ इस तरीके से तो फ्रेंस के बाद आपको राइट क्लिक करना है तो फ्रेंस में राइट क्लिक कर रहा हूं कुछ इस तरीके से आप बना सकते हैं तो फ्रेंज यह आपको गोल वाला करना है कुछ इस तरीके से तो फ्रेंज में इसको आपको सेट करना है मिडल में तो फ्रेंज में इसको सेट करना है कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं आपको मिडल में सेट करना है तो फ्रेंज उसके बाद आपको उ राइट क्लिक करना है तो फ्रेंज उसके बाद आपको लॉप पर क्लिक करना है तो फ्रेंज उसके बाद आपको नेम प्लस पे आइकॉन पर क्लिक करना है उसके बाद आपको दादर लिखना है तो फ्रेंज उसके बाद आपको उपर वहाँ पर आपको सेट करना है तो फ्रें लाइक वाला कलर दे रहा हूं infra यूसके बाद आपको राइड कुलेक करने के बाद आपको कि फौंट में अपको एक फॉंट लियना और आपको माराटी में दादर तो फ्रेंस उसके बाद आपको जो अपने दादर लिखा है उसको आपको उपर रखना है तो फ्रेंस के बाद आपको जो आपको फॉंट चाहिए उसका आपको आड कर सकते कुछ इस तरीक से तो उसके आपको ब्लो बोल्ड पर क्लिक करना है तो से गुद्ण देख सकते हैं कुछ इस तरी के सबकू बना ना है तो उसके पार आपको जो फॉंट चाहिए उस पर आपको सकते हैं इस तरी के से名Mm-s आपको कर सकते हैं तो फ्रेंज इस तरह तो फ्रेंज उसके बाद आपको टेक्स्ट में आने के बाद आपको वापिस दादर रखना है लिखना है तो फ्रेंज में दादर लिख रहा हूं तो फ्रेंज उसके बाद आपको वाइट वाला कलर सेट करना है तो फ्रेंज उसके बा बाद आप देख सकते हैं हमारा हो जोग है कुछ इस तरी के से आप वीडियो फोटो बना सकते हैं कुछ इस तरी के से रेलवेस्टेशन नेम लोगो बना सकते हैं तो फ्रेंस वीडियो पसंद आए तो लाइक करो शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो तो फ्रेंस कुछ कुछ इस तरीक से आपको रेलवेटरेशन नेम लोगों बना सकते कुछ इस तरीक से तो फ्रेंज उसके बाद आपको सेयो करना है सेयो करने के बाद आपको अल्टरा पर क्लिक करना है